बहुत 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 खुजूम है अपने देश में आगए और मैं अपनी सरकार का धनेबाद करना चाता हूँ मैं बारत सरकार का खुब शुक्रिया आदा करता हूँ कि उन्होंने बहुत मेहनत के साथ हमें यहां निकाला गोरियों के आवाज ऐसे थी जैसे हम दिवाली में पटाके फोड़ते हैं तो रुकने का एक दम से हो जाए ऐसे आवाज थी जाएट ओटाके श्चपर के अल्सका जान की जिए विर जाबके और उधर हाघ दिन हो गया ओवार चल रहा है और किन बहुत तकलिप तकलिध से थे अम लोगो इंडियन लोग कोर्मेंट बहुत अच्छा को सपोर्ट किया है सपोर्ट करके हमको इंडिया पोचे दिया हम लोग इंडियन गोर्मेंट को बहुत दन्यवाद कहना चाहता है कि कैसा मैसूस कर रहे हैं वापस अपने देशा करके बहुत अच्छा लग रहे हैं इंडियन गोर्मेंट बह काना पीना रहना सब कुछ एच्छा है इंजिन गवर्नमेंट को हम लोग और एक बार धन्यवाद बनना चाहते हैं एरफोर्स का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं कि हमें वहां से उन्होंने किस तरह निकाल लिया हम कहा नहीं सकते थी किस तरह हो रहाएं बॉमांडिंग हो रही थी सरयाम लूटिंग हो रही थी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा लेकिन हम निकले बहुत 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 खुशूम है अपने देश में आगए और मैं अपनी सरकार का धन्यवाद करना चाहता जी यहाँ सुदान में फसे हुए थे ओप्रेशन कावेरी के जरीए से हमें यहाँ लाया गया और इसमें मैं बारत सरकार का खुब शुक्री आदा करता हूँ कि उन्होंने बहुत मेहनत के साथ हमें यहाँ निकाला और हमें अच्छी फैसिलिटीज दी जहाँ जहाँ पहले प करते हूं और इंडियन आर्मी आएंगे ने मेशी जिन्होंने अमारे लिए बहुत कुछ किया उन से को में दन्याद बोलना साथ अपने परिवार के साथ सुदान में रह रहे हैं परिवार अमारा यहीं पे तो कैसा अभी वापस अभी बहुत अच्छा लग रहा है कैसे हाल वहां पर बहुत ज्यादा हो था कि जैसे कीचन में खाना बना रही थी तो उपर्शे जा रहा था अब जैसे लग रहा था कि यह अभी यह इंपर गिरिगा और गोलियों के आवाज जैसे ती जैसे हम दिवाली में पटाके फोड़ते हैं तो रुकने का एक दम से वह जाए हम अपने आपको सेफ महसूस करें लामदूरिल्ला के वहां हमारी जान महफूज नहीं थी कि हम इंडिया इंडियन MBC को हमने फोन किया उसके बाद हम को एहसास हुआ कि अब हम सेफ हैं हम इंडियन गवर्मेंट का शुकर यादा करेंगे कि नहोंने हमारे लिए इतनी मेहनत की और हमें यहां तक पहुंचाया है हम तो वहां मिलने गए थे हमारे रिष्टेदारों को कामन के लिए नहीं गयती मुलाकत के लिए गयती वहां हम तकरीबन 20 दिन फसे रहे हैं फिर आपको रेस्क्यू किया जाएगा यह कैसे पता लगा किसे संपर्किया आप से और किस त हरकत में आ गए और उन्होंने फिर फोन पर फोन शुरू कर दे कि जल्दी तुम्हों फोरम पर के भीज़ दो आपकी तर्तिब बना देती तो अन्होंने पूरा तर्तिब बना दिए तो आप फशे थे वो तकलीत थी लेकिन जब एक बाद आप टच में आये एंबसी के तो उन्होंने वहां में छोड़ा कि नहीं यहां रहो फिर सब को जम्मा करके फिर पॉर्ट सुडन भेज़ दिये हैं मैं सुडन में काम करता था मैं 19 में गया 2019 में गया और फिर आपस आथ तक जाते गया अभी एक साल से मैं उधर आता हूं अभी जब जो है उधर लाड़ाई चीड़ गया इसके वज़े से हम लोग बहुत तकलिफ में था उधर आपके रिश्क्रिकेट किसे संपर किया कैसे बात ही और कैसे आप हाँ हम उधर एंभी सी से बात किये बाद में जिस आपिस से हम लोग गये थे उन्होंने भी बहुत मदद किया आपको कहा रखा आपको अधर इसके बाद उधर से सवदिया से हम लोग इदर आ रहे हैं तो जिस तरीके से सारी मदद हुई आपकी आपकी में बहुत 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 आच्छा तरीका से हो लोग मदद कि हम उनको बहुत बहुत धन्य बाद और आवारी हूं